Hello guys, welcome back to my channel. मैंने ये वाइन सॉरी विस्की का cake बनाया था। विस्की का बोतल बनाना था मुझे। मैकडॉल्स के ऐसा कुछ नाम है इसका, इस ब्रांड का। तो पहले मैंने अच्छे से कार्विंग करने के लिए मैंने इस पर cake नहीं बनाया था, मैंने ऐसी ही पतली शीट बनाई हुई थी। वन के जी का cake था तो मैंने ऐसे पतली शीट बनाई और उसको जो भी मुझे बॉटल बनानी थी, बॉटल के शेप का, उसकी मैंने अच्छे से ज़ेरोक्स निकलवा निकलवा ली थी ए फोर साइज़ में। और फिर मैंने ऐसे सेम थ्री कट्स किए थे। कार्विंग बहुत ही आपको शार्प और नीटली करनी रहेगी, तभी जाकर cake का अच्छे से फिनिशिंग आएगा, क्योंकि आफ्टर क्रीमिंग के बाद अपना शेप थोड़ा बिगड़ ही जाता है। तो कार्विंग में हम ज़्यादा ध्यान देंगे तो अपने को क्रीमिंग में भी उतना फिर प्रॉब्लम नहीं आएगा। मैंने cake का वीडियो भी डाला है, वो मैं शायद से कल अपलोड कर दूँगी अपने चैनल पर। um, मैंने cake पूरा बनाया, फिर मुझे अच्छा नहीं लगा शेप का, तो मैंने वापस से बनाया था। तो कार्विंग में आपको ध्यान रखना है। सो yes, मैंने ऐसे तीन कट्स लगाया है क्योंकि अपन तीन लेयर्स लगाते हैं। ये चॉकलेट फ्लेवर फ्लेवर का cake था। फिर मैंने उसको जस्ट क्रम कोट करके रखा था क्योंकि ये दूसरे दिन जाना था। मैंने कटिंग की, फिर क्रम कोट किया था। क्रम कोट अपन जैसे नॉर्मल cake में करते वैसे ही मैंने इसमें किया था। पहले शुगर सिरप से अच्छे से उसको सोक किया, फिर मैंने क्रीम लगाई थी। कस्टमर की कोई इसमें डिमांड नहीं थी कि क्रीम ऐसी चाहिए वैसी चाहिए, that's why मैं अपने हिसाब से कर सकती थी। और जब भी कार्विंग cake आया और कस्टमर बोले कि मुझे लेस क्रीम में चाहिए, तो प्लीज़ आप उनको पहले ही इन्फॉर्म कर दो कि कार्विंग cake में कभी भी लेस क्रीम नहीं जाता है। कार्विंग cake में सबसे ज़्यादा ही क्रीम जाता है। अपन हार्ड cake भी लेते हैं तो हार्ड cake में भी नॉर्मल राउंड और स्क्वायर cake से ज़्यादा ही जाता है। फिर मैंने अंदर चॉकलेट चिप्स डाली क्योंकि चॉकलेट फ्लेवर का cake था, तो मैंने अच्छे से फिर उसको क्रम कोट किया। फिर ये मैंने जो एक लेयर टूट गया था, मैं हमेशा बोलती हूँ कि जब भी टूट जाए अपना स्पॉन्ज फेंकना नहीं है, ऐसे करके अपन लगा सकते हैं। हम जब कटिंग करेंगे किसी को भी नहीं पता चलेगा कि इसमें हमने टूटा हुआ पार्ट रखा है। तो प्लीज़ आप पूरा इसको वेस्ट मत करो, ये वेस्टेज नहीं है, अपना एक पूरा लेयर निकल जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फिर मैंने साइड से लेयरिंग स्टार्ट की। ऐसे पहले मैंने दो लेयरिंग की थी, दोनों लेयर में मैंने चॉकलेट चिप्स डाली थी। फिर ये लास्ट लेयर लगा रही हूँ और उसको मैंने लगभग ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए मैंने उसको रेफ्रिजरेट किया था क्रम कोट करके, क्योंकि ये दूसरे दिन जाने वाला था। तो मैंने फाइनल फिनिशिंग लेने ले जब डिलीवरी थी उससे दो से तीन घंटे पहले ही मैंने फाइनल फिनिशिंग करके रख दी थी। फिर ये देखो, जो मैंने लेयरिंग की थी, क्रम कोटिंग की थी, उसके बाद डोम थोड़ा शेप देना था मुझे, उसकी वजह से मैं ऊपर से भी थोड़ा थोड़ा कट कर रही हूँ। देखो पहले मैंने इस चाकू को स्लैंट रखा है, बाद में मैं उसको धीरे से कट कर रही हूँ।
और फिर ऊपर का थोड़ा सा पार्ट भी मैं निकाल रही हूँ। थोड़ा सा ही अपने को पार्ट निकालना है, ज़्यादा नहीं निकालना है। और क्रम कोटिंग के टाइम पे अपने को क्रीम बहुत ही कम रखनी है। देख सकते हो मैं कैसे तरीके से स्लांट नाइफ़ चला रही हूँ और बड़े नाइफ़ की कोई ज़रूरत नहीं है, अपन छोटे नाइफ़ से भी कर सकते हैं। फिर उसको भी मैंने अच्छे से क्रम कोट किया है। आप देख सकते हो कि मैंने उसमें भी एकदम पतली पतली ही क्रीम लगाई हुई है। तो आपको भी ऐसे ही करना है क्योंकि उसके ऊपर भी और क्रीम जाएगी। तो ज़्यादा क्रीम क्रीम ना लगे उसकी वजह से मैंने कम ही क्रीम पहले से ही रखा है। तो जैसे मैंने स्टेप्स दिखाए, प्लीज़ आप वैसे ही फॉलो करोगे तो अपनी cake बहुत ही अच्छी बनेगी। सो, आप साथ साथ में मेरी चैनल को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो। ऐसी बहुत ही सारी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लेकर आऊँगी, तो please subscribe to my channel. फिर मैंने ओ एच पी शीट का एक टुकड़ा लिया और अच्छे से उसको स्मूथ किया। यहाँ पे हम स्क्रैपर नहीं यूज़ कर सकते तो ओ एच पी शीट से हो जाएगा। फिर जहाँ क्रीम कम लगी वहाँ पे मैंने क्रीम लगाई और स्मूथनिंग वापस से शुरू किया। मैं वापस से बोल रही हूँ सब्सक्राइब टू माई चैनल. ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए please subscribe to my channel. Bye.